दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपके पास में एक घर है एंड आपने उस घर के ऊपर एक Home loan भी लिया हुआ है एंड अब आप किसी भी रीजन के वजह से उस घर को सेल आउट करना चाहते हैं, उस घर को बेचना चाहते हैं, तो यहाँ पे Home loan पे लिया हुआ घर आप किस तरीके से बेच सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस है एंड आपके पास में क्या-क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होना चाहिए, ये सारे चीज़ों के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी नॉलेजेबल है। आपसे रिक्वेस्ट यह है दोस्तों कि वीडियो पूरा एंड तक देखना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना हो जाए। तो यहाँ पे आप जब भी, भी Home loan पे लिया हुआ घर सेल आउट करने जाते हैं तो उस घर को सेल आउट करने से पहले आपको सबसे पहला बैंक को इन्फॉर्म करना पड़ता है कि आप उस घर को सेल आउट करना चाहते हैं एंड यहाँ पे आपको बैंक से No Objection Certificate भी लेना होता है, यानी कि आपको बैंक से NOC सर्टिफिकेट लेना होता है। इसके अलावा आपको बैंक से outstanding home loan certificate लेना होता है कि आपके Home loan के ऊपर अभी कितना लोन का पैसा बाकी है उसका भी सर्टिफिकेट लेना होता है। एंड ये सारे प्रोसेस होने के बाद में आपके पास में तीन तरीके का सिचुएशन आता है। सबसे पहला सिचुएशन ये होता है कि जो बायर आपका प्रॉपर्टी परचेस करने वाला है वो सारा का सारा पैसा अपने सेविंग से ही आपको पे कर देंगे, यानी कि वो किसी भी बैंक से Home loan वगैरह लेने वाले नहीं है। एंड सेकेंड सिचुएशन ये होता है कि जो बायर आपका प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं, आपका जिस बैंक में Home loan चल रहा है वो भी उसी बैंक से Home loan लेके आपका प्रॉपर्टी परचेस करेंगे एंड आपको सारा का सारा पैसा पे कर देंगे। एंड तीसरा सिचुएशन ये हो सकता है कि जो बायर आपका प्रॉपर्टी परचेस करने वाला है, जिस बैंक में आपका Home loan चल रहा है वो उस बैंक में Home loan ना लेके किसी और बैंक में Home loan लेंगे एंड उस तरीके से आपको पेमेंट करेंगे। तो अभी हम वन बाय वन तीनों सिचुएशन का क्या प्रोसेस है वो समझ लेते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहला सिचुएशन यह है कि जो बायर आपका प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं वो किसी भी बैंक से कोई भी Home loan वगैरह लेने वाले नहीं हैं, यानी कि उनके पास में उतना सेविंग है, उतना बैंक बैलेंस है आपका प्रॉपर्टी परचेस करने के लिए। तो यहाँ पे होगा ये कि सबसे पहला आपने जिस बैंक से Home loan लिया हुआ है उस बैंक से आपको outstanding home loan certificate मंगवाना होगा। इससे ये पता चलेगा कि अभी भी आपका लोन का पैसा कितना बाकी है। ये सर्टिफिकेट मिलने के बाद में जो बायर है वो सबसे पहला आपका जितना लोन का पैसा बाकी है वो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, यानी कि आपके Home loan अकाउंट में वो outstanding Home loan का पैसा ट्रांसफर कर देंगे। इससे आपका लोन क्लियर हो जाएगा एंड यहाँ पे आपको जो बैंक है वो सारे घर के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दे देगी। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देने के बाद में जो घर बेचने का नॉर्मल प्रोसेस होता है कि आप अपना ओनरशिप बायर के नाम पे ट्रांसफर करेंगे with all the relevant document and यहाँ पे अब जो भी पैसा बाकी होगा वो बायर आपको पे कर देगा एंड यहाँ पे बैंक का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। सेकेंड सिचुएशन ये है कि जो बायर आपका प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं वो भी एक Home loan लेके ही प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं एंड यहाँ पे आपने जिस बैंक से Home loan लिया हुआ है वो भी उसी बैंक से Home loan लेके प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं। तो इस केसेस में जो भी प्रॉपर्टी वो परचेस करने वाले हैं उसका सारा इन्फॉर्मेशन तो बैंक के पास में पहले से ही होगा, क्योंकि वो प्रॉपर्टी का पूरा डॉक्यूमेंट बैंक के पास में पहले से ही है। तो यहाँ पे बैंक ये देखेगी कि जो बायर वो प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं उनकी रीपेमेंट कैपेसिटी कितनी है, उनकी इनकम कितनी है एंड आपके प्रॉपर्टी का वैल्यू कितना है, आप कितने का अपना घर बेचना चाहते हैं। उसके हिसाब से अगर वो उतने अमाउंट ऑफ Home loan के लिए एलिजिबल होते हैं तो यहाँ पे जो बैंक है वो तीन लोगों के नाम पे एक एग्रीमेंट बनाएगी, जिसमें बैंक होगा, बायर होंगे एंड सेलर होंगे। यहाँ पे ट्रिप्लिकेट एग्रीमेंट बनेगा एंड यहाँ पे इस एग्रीमेंट के हिसाब से इस प्रॉपर्टी के नए ओनर जो है वो बायर को माना जाएगा एंड बायर के नाम पे एक नया Home loan इशू किया जाएगा। एंड यहाँ पे जो बैंक है वो जो भी लोन का पैसा बाकी है वो लोन का पैसा पूरा काटने के बाद में जो भी बैलेंस अमाउंट होगा वो सेलर को वापस कर दिया जाएगा एंड इस तरीके से ये सारा प्रोसेस होगा। अब यहाँ पे थर्ड सिचुएशन ये हो सकता है कि जो बायर आपका प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं वो एक Home loan लेके ही आपका प्रॉपर्टी परचेस करने वाले हैं, लेकिन आपने जिस बैंक से Home loan लिया हुआ है वो उस बैंक से Home loan ना लेके किसी और बैंक से Home loan लेने वाले हैं। तो यहाँ पे क्या प्रोसेस होगा, तो यहाँ पे आपको सबसे पहला आपने जिस बैंक से Home loan लिया है उस बैंक से आपको outstanding home loan certificate मंगवाना होगा। एंड यहाँ पे आपके घर का जो भी डॉक्यूमेंट है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तो बैंक के पास में होगा, तो वो सारे डॉक्यूमेंट का आपके पास में कॉपी होना चाहिए। एंड यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट का कॉपी एंड जो भी outstanding home loan certificate है वो आपको बायर को देना होगा। एंड यहाँ पे जो बायर है वो ये सारे डॉक्यूमेंट जिस बैंक से वो Home loan लेने वाले हैं उस बैंक को देंगे। फिर बैंक देखेगी कि जो डॉक्यूमेंट आपने दिया है वो डॉक्यूमेंट सही है कि नहीं है, अगर हर एक चीज़ ओके है फिर जो बैंक है वो बायर का रीपेमेंट कैपेसिटी देखेगी, उनके इनकम को देखेगी, आप कितने का घर बेचना चाहते हैं उसके हिसाब से अगर बायर Home loan के लिए एलिजिबल होते हैं तो जो बैंक है वो सबसे पहला आपके बैंक के नाम पे, यानी कि जो सेलर है उनके बैंक के नाम पे जो भी लोन का पैसा outstanding है, जो भी लोन का पैसा बाकी है, पहले उतने का चेक इशू करेगी एंड उस लोन को क्लियर करवाएगी। लोन क्लियर होने के बाद में जो सेलर वाला बैंक है वो सेलर को सारे Home loan के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वापस कर देंगे एंड ये जो डॉक्यूमेंट है वो सेलर बायर को दे देंगे एंड जो बायर है वो डॉक्यूमेंट अपने बैंक को दे देंगे जहां से उन्होंने Home loan लिया हुआ है। बैंक के पास में सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आने के बाद में अब जो भी एक्स्ट्रा लोन का पैसा बाकी होगा वो बैंक बायर को देंगे एंड जो बायर है वो यही पैसा सेलर को दे देंगे। तो इस तरीके से ये सारा प्रोसेस होगा। अब दोस्तों जब भी आप अपने प्रॉपर्टी को सेल आउट करते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आपके हाथ में होना चाहिए। सबसे पहला है encumbrance certificate. Encumbrance certificate basically एक लीगल डॉक्यूमेंट है जो ये बताता है कि आपके प्रॉपर्टी के ऊपर कोई लीगल बर्डन या तो कोई फाइनेंशियल बर्डन है कि नहीं, यानी कि आपके प्रॉपर्टी के ऊपर कोई थर्ड पार्टी का क्लेम है कि नहीं, या तो आपके प्रॉपर्टी के ऊपर कोई लोन वगैरह चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ये सारे डिटेल एनकम्बरेंस सर्टिफिकेट से पता चलता है। एंड ये एनकम्बरेंस सर्टिफिकेट आपका जहां पे प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड है वो सब रजिस्ट्रार के ऑफिस में मिलेगा। सेकेंड डॉक्यूमेंट है sale deed of the property and third document है प्रॉपर्टी टैक्स जो आप पे करते हैं उसका रिसिप्ट। इसके अलावा जो बायर है वो आपसे स्टैम्प ड्यूटी जो आपने पे किया है उसका कॉपी का भी डिमांड कर सकते हैं एंड बाकी का जो भी घर का रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट होता है उसका भी डिमांड कर सकते हैं। जनरल तौर पर जो भी घर का रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट होता है उसका ओरिजिनल कॉपी तो बैंक में होता है, लेकिन आपके पास में सारे डॉक्यूमेंट का फोटो कॉपी होना चाहिए ताकि आप जो बेचने का प्रोसेस है वो स्टार्ट कर सके। तो दोस्तों यही थी पूरी की पूरी वीडियो। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन जरूर मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव में जरूर शेयर करना। जय हिंद दोस्तों।